आप सभी का स्वागत है UP academy for civil services में। आज का ये केस स्टडी का पार्ट टू है, जहां पे एक सच्ची घटना के बारे में मैं एक प्रश्न बना के आपसे ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आप एज ए अधिकारी इस सिचुएशन में क्या करेंगे, वो भी तब जवाब दीजिएगा जब मैं आपसे पूछूंगा एग्जैक्टली उस समय पे रोक के आप अपना जवाब दीजिएगा। पिछली वीडियो में मैंने एक ऐसा ही प्रश्न दिया था, वो भी बहुत अच्छा प्रश्न था और मैंने ये शुरू में ही कह दिया था कि 80% लोग इसका जवाब सही नहीं दे पाएंगे और आप हैरान होंगे 90% बच्चों ने गलत ही जवाब दिया। सिर्फ 10% ऐसे बच्चे थे जिन्होंने सही जवाब दिया। ऐसा क्यों जानते हैं? Civil Services की तैयारी जैसे जैसे आप करते जाएंगे तो आपका माइंड बड़ा सोचना शुरू करेगा और जिस दिन आप एक अधिकारी के तरीके से बिहेव करना शुरू कर देंगे, आपका व्यवहार वैसा बन जाएगा, उस दिन आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। याद रखिए, एक ज़ीरो लेवल से एक अधिकारी बनने तक का जो सफ़र है वो आप तैयारी के दरमियान में ही कवर कर लेते हैं। एग्ज़ाम सिर्फ ये वेरीफाई कर देता है कि now you are ready, जाओ गो फॉर इट। अदरवाइज आपकी तैयारी, ओरिजिनल अधिकारी आप बनते हैं तैयारी के समय ही। तो आप इस सिचुएशन को पढ़िए, फिर मुझे जवाब दीजिए, और हो सकता है कि इसका एक से ज़्यादा जवाब सही हो, एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो, तो आप उस हिसाब से बताइएगा। प्रश्न क्या है, मान लीजिए मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप एक अधिकारी बन चुके हैं। मान लीजिए आप एक अधिकारी हैं और आपको क्या काम मिला है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत उन लोगों पे कार्रवाई करनी है। एक अधिकारी बना के आपको एक जिले में भेजा गया है कि भैया जो शिक्षा के अधिकार अधिनियम का उल्लंघन करते हैं, राइट टू एजुकेशन का उल्लंघन करते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई करिए। अब ये कहता है कि भैया बच्चों को अनिवार्य शिक्षा दी जानी है, लेकिन आपके पास एक बड़ा अजीबोगरीब मामला आता है और ये सच्ची घटना है। ये अजीबोगरीब मामला क्या आता है, आप देखते हैं कि एक गांव में एक ऐसा मामला आया है जिसमें एक किसान पिता अपनी बेटी को पांचवी कक्षा की वार्षिक परीक्षा वो नहीं देने जाना चाहती। मतलब एक बेटी है, एक किसान पिता है, उसकी एक बेटी है जो पांचवीं की वार्षिक परीक्षा को नहीं देना चाहती। उसका पिता इसलिए उसको बहुत पीटता है। क्यों पीटता है? क्योंकि वो परीक्षा नहीं देना चाहती। और आखिरकार वो अपनी बेटी को मोटरसाइकिल पर बांध कर ले जाता है एग्जामिनेशन हॉल में और वहाँ ज़बरदस्ती उससे परीक्षा दिला के वापस लाता है। अब आप समझिए, ये एक अलग लेवल की घटना है। यहाँ पे पिता एग्जाम दिलाने के लिए मार रहा है। आमतौर पे शिक्षा का अधिकार अधिनियम के बारे में आपको पता होगा कि शिक्षा देना अनिवार्य है या ये भी है वो भी है, लेकिन यहाँ पे पिता क्या काम कर रहा है, बेटी को मार के ले जा रहा है और बहुत पिटाई करके लेके जाता है कहाँ पे, स्कूल में एग्जाम दिलाने। कंडीशन क्या है, आपको पता है कि माता-पिता या फिर शिक्षकों द्वारा बच्चों को शारीरिक दंड देना, मारना पीटना, ये एक दंडनीय अपराध है और इसके लिए तीन महीने के लिए जेल जाना सक-, जेल जा सकते हैं। एक पिता, माता-पिता भी जा सकते हैं अगर कोई कंप्लेन कर दे, और एक वो भी जा सकता है, कौन, शिक्षक भी जा सकता है जेल। कितने महीने के लिए? तीन महीने के लिए। आप एक अधिकारी हैं, जब आपके संज्ञान में ये मामला आता है तो आप जाते हैं और आपने पूछताछ की तो पिता ने बताया, किसान से जब पूछताछ की तो उसने कहा कि मैं ये अपनी बच्ची की बेहतर भविष्य के लिए कर रहा हूँ।
क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि जो गरीबी मैंने देखी वो गरीबी मेरी बेटी भी देखे। मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता कि जो गरीबी मैंने देखी वो गरीबी में मेरी बेटी भी रहे, उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो, याद रखिए ना। और अगर सर आपने, और वो अधिकारी से वो आपसे कहता है, वो आदमी का, वो बच्ची का पिता, कि सर अगर आपने मुझे जेल में डाल दिया ना तो मेरा घर कौन चलाएगा, मैं इतना गरीब हूँ कि मैं जो दिन भर मेहनत करता हूँ उसी के पैसे से मेरा परिवार खाना खाता है। अगर आपने सिर्फ इसलिए मुझे मार दिया या मुझे जेल में भेज दिया कि मैंने अपनी बेटी को पढ़ने के लिए, एग्ज़ाम दिलाने के लिए मारा है, तो फिर मेरे घर को चलाएगा कौन? तो बड़ी मुश्किल स्थिति आ जाएगी। यहाँ पे एक अधिकारी के तौर पे आपके पास क्या-क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं पहले मैं आपको बता दूँ। यहाँ पे देखिए प्रश्न तो पूछ रखा है कि आपके क्या विकल्प हैं। आने वाले समय में जब आप एग्जाम दे रहे होंगे मेंस में, तो आपसे ये भी पूछ लेता है कि आप खुद विकल्प बताइए और हर विकल्प का पॉजिटिव मेरिट और डिमेरिट बताइए। तो मैं आपको पहले विकल्प बता देता हूं। सबसे पहला विकल्प, ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहला विकल्प, चूंकि पिता ने अपनी बच्ची के बेहतर भविष्य के लिए ये काम किया है तो आप कुछ नहीं करेंगे, यू विल डू नथिंग, ठीक, और वहां से वापस चले जाएंगे। पहला काम, चूंकि पिता ने अपनी बच्ची के बेहतर भविष्य के लिए काम किया, वो कक्षा पाँच की एक बच्ची थी। ध्यान से सुनिएगा, मेरी बातों पे मत जाइएगा, आप याद रखिएगा एक सच्चे सिविल अधिकारी का काम किसी की भावनाओं में बहना नहीं है। याद रखिए, कभी-कभी नहीं, अधिकतर ऐसा होता है, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पूरी भीड़ भले कह रही हो कि ये चीज़ अच्छी है, लेकिन वो चीज़ गलत हो सकती है। मेरी बात ध्यान से सुनिए, जो चीज़ अच्छी लग रही होगी सबको, हो सकता है जैसे आपने सुना होगा इस समय एक बड़ा बे केस चल रहा है कि लॉरेंस बिश्नोई, लॉरेंस बिश्नोई, अब पूरा का पूरा जनता कह रही है कि लॉरेंस बिश्नोई अच्छा है, अच्छा है, क्यों? क्योंकि वो खालिस्तानियों का खिलाफत करता है। लेकिन सच क्या है? है तो वो गैंगस्टर ही ना। अब लोगों को अच्छा लगने लगे इसका ये मतलब थोड़ा ना कि वो चीज़ आप सही कर देंगे, जो गलत है वो गलत है, है कि नहीं? तो ऐसे ही आपको समझना चाहिए। केस वन, सबसे पहला आप कुछ नहीं करेंगे, चूंकि भाई आप जानते हैं कि ये पिता ने अपनी बेटी के लिए वो काम किया, पिता ने अपनी बेटी के बेहतरी के लिए काम किया। दूसरा सिचुएशन फिर से बता रहा हूं, याद रखिए, दूसरा सिचुएशन, तत्काल चूंकि बच्चे को, याद रखिए बच्चों को शारीरिक दंड देना एक अपराध है, वो भी दंडनीय, इसलिए, और आप चूंकि एक ईमानदार अधिकारी खुद को मानते हैं कि आप तत्काल लॉ के तहत, अकॉर्डिंग टू लॉ, आप क्या करेंगे, उस पर लीगल एक्शन लेंगे। याद रखिए लीगल एक्शन ले डालेंगे बाप पे, पिता पे, ठीक है। दूसरा कंडीशन। तीसरा कंडीशन, मैं आपको सारे सिचुएशन दे रहा हूं, आपको सिर्फ सिचुएशन में कमेंट बॉक्स में बताना है, और ऐसा भी हो सकता है कि एक से ज़्यादा सिचुएशन सही हो तो भी आप बताइएगा, ठीक। पहली सिचुएशन कुछ नहीं करेंगे क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि पिता ने बच्चे के बेहतर भविष्य के लिए काम किया, ठीक है ना। दूसरा, लॉ, आपको पता है कि ग-, काम तो गलत किया ना, चाहे कितना भी बेहतरी के लिए होगा, काम तो गलत किया, तो आप लीगल एक्शन लेंगे। तीसरा, आप क्या करेंगे? तीसरा, आप पिता को डांटेंगे। You will strictly ask him कि दोबारा बच्ची पे हाथ ना उठाए। आप क्या करेंगे? पिता को बहुत अच्छे तरीके से डांटेंगे कि आप दोबारा बच्चे पे हाथ मत उठाए और एक वार्निंग देके आप पिता को छोड़ देंगे। You will give a warning, ध्यान से सुनिए, you will give a warning to father. अच्छा, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं ये भी समझ लीजिए। ये वार्निंग आप इसलिए दे रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि आपने पिता को अरेस्ट करवा दिया तो उसका घर चलने वाला नहीं है, कौन चलाएगा? पूरा घर परिवार मरने खाने के लिए जीने लगेगा, भाई कैसे काम करेगा, नहीं कर पाएगा। तो तीसरा ऑप्शन क्या कहता है, आप पिता को वार्निंग दे रहे हैं कि तुम अपनी बेटी को मारो मत चाहे जो हो जाए। बाकी का आप मन में समझते हैं कि यार ठीक है पिता ने बच्ची के एक्शन के लिए, लेकिन पिता को आप वार्निंग दे के छोड़ रहे हैं, मारना वारना बिल्कुल नहीं है। और चौथा ऑप्शन क्या है, आप ये जानने की कोशिश करेंगे, try to know the reason, ये रीज़न जानने का प्रयास करेंगे कि वो बच्ची एग्ज़ाम क्यों नहीं देना चाहती। समझ रहे हैं ना? Try to know the reason why she don't want to give exam या फिर स्टडी। वो क्यों पढ़ना नहीं चाहती, आखिरकार क्या रीज़न है? ऐसा तो नहीं कि कोई वहाँ पे उसको परेशान कर रहा हो इस वजह से वहाँ नहीं जाना चाहती, ऐसा तो नहीं कि लोग लज्जा के वश नहीं जाना चाहती। कुल मिला के आपके पास कितने ऑप्शन हैं? चार ऑप्शन हैं। अब मैं आपको पहले ही बता दूँ कि ऐसा भी हो सकता है कि आपको इनमें एक से ज़्यादा ऑप्शन सही लगे। बिल्कुल हो सकता है एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो, तो बिल्कुल आप वो मान के चलिएगा। लेकिन कमेंट बॉक्स में अब आप तुरंत कमेंट करिए इनमें से कौन सा ऑप्शन या कौन से एक या एक से ज़्यादा ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे अगर आप एक अधिकारी होंगे तो। पहला ऑप्शन कुछ नहीं करेंगे क्योंकि पिता ने बच्चे के बेहतर भविष्य के लिए किया। दूसरा काम, गलत काम किया, गलत तो गलत है, लीगल आपने एक्शन ले लिया पिता पे और कानून के तहत जो भी सजा वजा होती है वो आपने उसको प्रोसीड आगे कर दिया। तीसरा काम, पिता को स्ट्रिक्ट वार्निंग दी कि दोबारा जीवन में ये घटना मत करिएगा, बेशक आप उसकी बेहतरी के लिए कर रहे हैं लेकिन दोबारा जीवन में ये घटना नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और इसके साथ आप उसके पिता को छोड़ देते हैं। और चौथा काम करते हैं कि ये जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार वो बच्ची को क्या समस्या है, वो क्यों एग्ज़ाम नहीं देना चाहती, क्या उसको कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है स्कूल में। आप ये जानने की कोशिश करेंगे। हो सकता है आपको एक से ज़्यादा ऑप्शन सही लगे, तो अब तुरंत बॉक्स में कमेंट करिए और मुझे बताइए कि आपके अकॉर्डिंग सबसे बेहतर सोल्यूशन क्या होगा या कौन से सोल्यूशन अपनाने चाहिए। मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि यहाँ देखिए पहला ऑप्शन, अब मैं बताना शुरू कर रहा हूँ। अब आप कमेंट बॉक्स में इसको पॉज करिए यहीं पे और उसके बाद अपना आंसर टाइप कर दीजिए, फिर आगे देखना शुरू करिएगा।
कंडीशन यही है, नहीं तो मत देखिए वीडियो मेरा, कोई ज़रूरत नहीं देखने की, ठीक है। और अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं। सबसे पहला सिचुएशन मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। डू नथिंग, आप कुछ नहीं करेंगे, ये ऑप्शन नहीं सही है, ठीक। ये अच्छा देखिए, यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि कोई भी चीज़ सही है तो क्यों सही है ये भी आपके पास जस्टिफिकेशन होना चाहिए, और कोई भी ऑप्शन को अगर आप गलत कह रहे हैं तो क्यों गलत कह रहे हैं ये ऑप्शन भी आपके पास होना चाहिए कि आप बताइए, वेरीफाई। कुछ भी याद रखिए, एक सिविल सेवक को हर चीज़ का जस्टिफिकेशन देना बहुत ज़रूरी है। हर चीज़ का जस्टिफिकेशन, आप कुछ भी बोल रहे हैं उसके पीछे आप सोर्स बताइए क्यों कह रहे हैं आप, जस्टिफाई करिए। तो सबसे पहला काम, आप कुछ नहीं करेंगे। मेरे ख्याल से आप में से 90% लोग इसको नहीं सेलेक्ट करेंगे। ये देख के ही लग रहा है कुछ नहीं करेंगे, मतलब आपको लग रहा है बेटिया का बाप अच्छा है। हो सकता है 20% लोग ऐसा भी करें कि सर ऑप्शन वन सही है, कुछ नहीं करेंगे क्योंकि बे-, पिता बेटी की भलाई के लिए काम कर रहा है। दूसरा, आप लॉ के तहत एक्शन लेंगे पिता पे, जो भी कानूनी कार्रवाई होती है वो करेंगे। ये इसलिए नहीं करेंगे, याद रखिए कि आप हैं क्या, आप क्या हैं, याद रखिए लोक सेवक के रूप में काम कर रहे हैं। आप किसके, एक एक वर्ड को पढ़िएगा, आप किसके सेवक के लिए काम कर रहे हैं, लोक सेवक के लिए। अब अगर आप लॉ के तहत पिता को उठा के अरेस्ट कर देते हैं तो आप ये भी तो देखिए, शिक्षा का अधिकार कहता है कि बच्चे को शिक्षा देनी चाहिए, तो पिता तो अपनी बच्ची के भविष्य के लिए ही ये काम कर रहा है, उसको एग्जाम दिलाने ले जा रहा है। तो ये चीज़ क्या पूरी तरीके से आप सही मान सकते हैं इसको? आप पूरी तरीके से इसको सही नहीं मान सकते। तीसरा ऑप्शन देखिए, आप क्या करेंगे, पिता को एक स्ट्रिक्ट वार्निंग देंगे कि भैया देखो एग्जाम के लिए जो करना हो करो, लेकिन बच्चे को शारीरिक दंड मत दो, मारो पीटो नहीं बच्चे को, ये स्ट्रिक्ट तौर पे बता देंगे। ये काम आप ये करेंगे तो मेरे हिसाब से इसका ऑप्शन तीन और चार होता है। याद रखिए सबसे बेहतर ऑप्शन है तीन और चार। क्यों? क्योंकि ऑप्शन तीन ये कहता है, देखिए अब अगर इन दोनों में से आएगा कि आपको क्या करना चाहिए, अगर ऑब्जेक्टिव में आता है, ठीक, तो ऑब्जेक्टिव में आपको ये करना होगा, सबसे अप्रोप्रिएट तो ये है आप वार्निंग देंगे पिता को, ठीक। अगर आपको एक्सप्लेन जैसे मेंस में लिखने को आता है तो ऑप्शन तीन और चार, या प्रीलिम्स में भी आप ऑप्शन तीन या चार में से कोई भी करेंगे तो शायद दोनों को सही माना जाएगा, ये भी आप याद रखिएगा। जैसे ऑप्शन तीन क्या कहता है, पिता को वार्निंग दे देंगे, और ऑप्शन चार जो सबसे ज़रूरी और सबसे पहला काम करना चाहिए, वो क्या काम करना चाहिए, एक तो पिता को डांटिए, दूसरे नंबर पे ये काम करिए कि आखिरकार उस बच्ची को समस्या क्या है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। हो सकती है किसी बच्ची को किसी और तरीके का डर हो स्कूल में, हो सकता है उसको ये डर हो कि फेल हो जाएंगे तो टीचर मारेंगे, या ऐसा होगा तो ऐसा होगा, कुछ भी उसके दिमाग में चल रहा हो, आप उसको जानने की कोशिश करिए। तो मेरे हिसाब से इसका ऑप्शन तीन और चार सही है, और मेरे हिसाब से क्या सही ही तीन और चार है, ठीक। तो आपका मेरा हिसाब नहीं, ऑप्शन एक या ऑप्शन दो नहीं सही हो सकता। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। ये एक सच्ची घटना पर आधारित है, और ऐसे और ही इंटरेस्टिंग धीरे धीरे मैं आपको बताऊंगा। अच्छा, आजकल मैं आपको शुरुआती दौर की क्लासेस में ऑप्शन मैं आपको खुद दे रहा हूं, लेकिन आप याद रखिएगा आने वाले समय पे आपको ऑप्शन खुद से समझना है। अच्छा, यहाँ पे एक अधिकारी के साथ डिलेमा किस चीज़ का आ रहा है? डिलेमा का मतलब दिक्कत कहाँ पे आ रही है? उसकी एथिकल में कैसी, उसकी प्रोफेशनल और पर्सनल एथिक्स दोनों फंस रही है। याद रखिए, उसकी प्रोफेशनल और पर्सनल एथिक्स, इसका मतलब यहाँ पे कैसा डिलेमा है? एथिकल डिलेमा है। एथिकल डिलेमा का मतलब एक दंड देना है कि नहीं देना है, ये एथिकल डिलेमा होता है। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा, अगर आपको अच्छी लगेगी तो फिर मैं अगली वीडियो बनाऊंगा। Thank you so much. Comment में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा।